नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज के Lecture में हम बात करेंगे पंच और उसके types के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पंच हमारा एक परमानेंट मार्किंग टूल होता है जिसका यूज़ हमारा डॉटेड लाइन को क्रिएट करने के लिए या फिर हमारे सेंटर को लोकेट करने के लिए किया जाता है। याद रखेंगे इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। पहला, जैसे अभी हमने बात करा, पंच एक हमारा परमानेंट मार्किंग टूल होता है। देखिए बच्चों, इसको परमानेंट क्यों कहा गया है? क्योंकि अगर आपने एक बार पंच कर दिया, इंडेंटेशन क्रिएट कर दिया, यानी डेंट क्रिएट कर दिया, तो वो हटाया नहीं जा सकता, इसलिए इसको परमानेंट मार्किंग टूल की कैटेगरी में रखा गया है। इसकी कहानी कुछ इस तरह से है कि जब हम पंच यूज़ नहीं करते थे तो उससे पहले हम मार्किंग ऑब्वियसली बातें करते थे और उन मार्किंग को करने के लिए हम जनरली चौक का या फिर कॉपर सल्फेट के मिश्रण का यूज़ करते थे, बट हाथ लगने के कारण ये इजीली मिट जाता था, इसलिए यहाँ पर हमने पंच का इस्तेमाल शुरू किया, जो कि एक हमारा परमानेंट मार्किंग टूल है। देखिए, हम किसी भी पंच की बात करें, बहुत सारे टाइप के पंच हैं, आज हम सभी को अच्छे से समझेंगे। सभी पंच के तीन इंपॉर्टेंट पार्ट है। पहला पार्ट होता है उसका हेड, जिसके ऊपर हैमर के द्वारा इंपैक्ट किया जाता है ताकि हमारा यहाँ पे हमारी जो डॉट लाइन है या फिर जो हमारा सेंटर है वो लोकेट किया जा सके। यानी इसके ऊपर हम यहाँ पे हैमर के थ्रू इंपैक्ट करेंगे और हमारा यहाँ पर एज पॉइंट क्रिएट करेगा। दूसरा होता है इसकी बॉडी। देखिए, ये जो बॉडी होती है, और ये बॉडी क्या कहें, ये पूरा का पूरा जो हमारा पंच है, इसका material समझ लेते हैं थोड़ा सा पहले। ये पूरा का पूरा हमारा हाई कार्बन स्टील का बनाया जाता है। यह है हमारा high carbon steel, short form में आप इसे एच सी एस भी लिखते हैं, हाई कार्बन स्टील को याद रखेंगे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो बॉडी होती है, आप इसके ऊपर देखेंगे इसमें कुछ इंप्रेशन पड़े हुए हैं। दोस्तों, इसको नर्लिंग कहा जाता है। नर्लिंग एक ऐसा ऑपरेशन होता है जिसका यूज हमारा ग्रिपिंग करने के लिए किया जाता है। और आप इस चीज़ को याद रखेंगे कि नर्लिंग में किसी भी प्रकार का कोई material रिमूव नहीं होता, इसलिए हम इसको फॉर्मिंग ऑपरेशन की कैटेगरी में रखते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको बताई। अब बात करते हैं इसके तीसरे पार्ट की। देखिए, ये तीसरा पार्ट जो होता है इसे कहा जाता है पंचिंग एज या पॉइंट। ये हमारा इंपॉर्टेंट है, क्यों? यही हमारे मेटल के ऊपर स्ट्राइक करता है, तो इसके टूटने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। ये ना टूटे इसलिए दोस्तों ये भी याद रखेंगे, इसको बहुत हार्ड और टेम्पर्ड किया जाता है। हार्ड और टेम्पर्ड मतलब होता है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा हार्डनेस बढ़ाई जाती है ताकि इम्पैक्ट के कारण ये ना टूटे। तो हमारा हर एक पंच का अपना एंगल होता है और अपना अपना यूज़ होता है। तो इस तरह से हमने पंच को डिफाइन किया। अब हम बात करते हैं इसके कौन-कौन से types होते हैं, एक एक को बहुत अच्छे से समझते हैं।
देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, ठीक है, तो इसको पूरा देखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं इस पंच की, जिसको कहते हैं हम Prick Punch. Prick Punch, ठीक है, पहले इसको समझ लेते हैं, एक एक सीक्वेंस वाइज समझते चले जाएंगे। देखिए Prick Punch क्या हो, जो होता है और इसका क्या एंगल होता है, कहाँ यूज करते हैं। तो इस Prick Punch का यूज हम सॉफ्ट material के ऊपर करते हैं। तो वह सभी material जो नेचर में सॉफ्ट होते हैं, बहुत मतलब हार्ड नहीं होते। एग्जाम्पल की बात करी जाए, जैसे हमारा एल्युमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, या कॉपर के जो एलॉयज होते हैं जैसे ब्रास या ब्रॉन्ज, तो ऐसी शीटों पर हम Prick Punch का यूज करते हैं। एंगल की बात करें तो दोस्तों याद रखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका एंगल 30 डिग्री होता है और यूज हमारा किया जाता है ये मेनली एप्लीकेशन की अगर बात करें तो शीट मेटल शॉप में इसका यूज किया जाता है। दूसरे पंच पे आते हैं तो देखिए दूसरा पंच हमारा रिलेटेड है हमारे इंजीनियरिंग वर्कशॉप से, इसको कहा जाता है dot punch. Dot punch हमारी जो इंजीनियरिंग वर्कशॉप है वहाँ पे हम यूज़ करते हैं, आपको पता है माइल्ड स्टील का एज ए इंजीनियरिंग material. तो वहाँ पे माइल्ड स्टील की प्लेट्स को या फिर माइल्ड स्टील की चादर्स के ऊपर अगर हमें डॉटेड लाइन क्रिएट करनी है तो वहाँ पे हम dot punch का यूज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारी डॉटेड लाइनें क्रिएट होती चली जाती है, इसलिए डॉट के कारण इसका नाम पड़ा है dot punch. चलिए अब बात करते हैं इसके इंपॉर्टेंट एंगल के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट है एंगल इसका, ये है 60 डिग्री का। तो याद रखेंगे dot punch हमारा 60 डिग्री में रखा जाता है, Prick Punch हमारा 30 डिग्री में रखा जाता है। तीसरा बात करते हैं हम Center punch. देखिए Center punch भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तीन एक्चुअली अगर हम ऑब्जेक्टिव की बात करें तो हमारा Center punch, dot punch और Prick Punch में से ही ज़्यादातर एंगल पूछ लेता है या फिर इसका यूज़ पूछ लेता है। तो Center punch को अगर हम देखें तो देखिए नाम से थोड़ा सा इंडिकेट हो रहा है Center punch, यानी यहाँ पे सेंटर फाइंड आउट करेगा। और हमें सेंटर किस चीज़ के लिए चाहिए होता है, तो दोस्तों हमें ड्रिलिंग ऑपरेशन के लिए सेंटर की जरूरत पड़ती है। क्वेश्चन उठता है क्यों पड़ती है, तो आपको पता होगा, मान लीजिए ये मेरी ड्रिल बिट है, ठीक है, ये कुछ मैं ऐसे बना देता हूँ, इसके नीचे आपको पता होगा ये एक एंगल होता है, ठीक है, इसको कहा जाता है लिप एंगल। चलिए इसको भी याद रखेंगे आप, लिप एंगल का जो एंगल होता है ये 118 डिग्री पे होता है। तो ये जो लिप एंगल है इसको मेरे को वर्कशॉप के ऊपर किसी एक पॉइंट पे फिक्स करना है, और मैं ऐसा भी चाहता हूं ये पॉइंट जो मैं क्रिएट कर रहा हूं इसके ऊपर अगर ड्रिल बिट सेट हो जाए, यानी जब मैं इसको रेवोल्यूशन दूं तो इधर उधर ना मूव हो, इसलिए मैं चाहता हूं ये मेरा जो है ये थोड़ा चौड़ा हो जाए नॉर्मली, इसलिए मैं जाता हूं Center punch के ऊपर। Center punch देखिए इसका एंगल कैसा है, हाइट कम है, हाइट है इसकी कम और चौड़ाई है इसकी ज़्यादा, ठीक है।
ये इसकी कम है और इसकी ज़्यादा है। एंगल की बात की जाए तो उस नाम से ही पता चला है सेंटर मतलब 90 डिग्री का एंगल। याद रखेंगे ड्रिल बिट में हमारी ड्रिलिंग एप्लीकेशन में Center punch का यूज़ किया जाता है सेंटर को लोकेट करने के लिए। अब हम बात करते हैं अदर्स की। देखिए अदर्स में हमारी पांच छह कैटेगरी आती है, एक एक करके सबको समझते रहते हैं। पहले हम बात करते हैं सबसे पहले Hollow Punch की। देखिए नाम से पता चल रहा है पंच कैसा है, होलो, यानी इसके अंदर हमारा कुछ होलोनेस है। ठीक है, ये मुझसे देखिए कुछ ऐसा ही बन रहा है, ये होलो है। तो जब आप इसका कहाँ यूज़ करेंगे सोचिए, होलो है तो ऑब्वियसली बात है material इसके अंदर जाएगा ही जाएगा। तो सॉफ्ट material में हम यहाँ पर Hollow Punch का यूज़ करते हैं। यहाँ पे हम ओपनिंग दे देते हैं तो हमारा material यहाँ से बाहर आ जाता है और हमारी होलोनेस क्रिएट हो जाती है उसके अंदर। दूसरा बात करते हैं हम solid punch. Solid punch, solid punch मतलब एकदम सॉलिड होगा। मान लीजिए मार्कर पेन मेरा सॉलिड है, अब मैं जहाँ पे भी, जहाँ पे भी इसको मैं पंचिंग करूंगा तो वहाँ पे ये कुछ अपनी इंप्रेशन छोड़ता चला जाएगा। तो यहाँ पे इसका यूज़ होगा Solid Punch का। तीसरा हम बात करते हैं drift punch. देखिए drift punch भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कभी पूछा नहीं गया है तो हो सकता है पूछ ले कभी कोई, तो याद रखेंगे drift punch कहाँ यूज़ होता है। सबसे पहले हम इसके पर्पस को समझते हैं। अगर मेरा ऑलरेडी कोई होल है, मान लीजिए मेरा Solid Punch ने एक होल कर दिया, इसको मेरे को एनलार्ज करना है यानी इसके डायमीटर को बड़ा करना है, तो वहाँ पे मैं drift punch का यूज़ करूँगा। ये जनरली हम स्मिथ शॉप में यूज़ करते हैं क्योंकि ये जो हमारे drift punch होते हैं ये थोड़े बड़े होते हैं साइज में। ठीक है, आइडिया आपको लग गया है ऑलरेडी हमारे होल को एनलार्ज करना। अब हम बात कर लेते हैं letter punch और number punch की। ये है लेटर या number punch. आपने देखा भी होगा बहुत जगह हमारी शीटों के ऊपर नंबर लिखे जाते हैं, वहाँ पे हम लेटर या number punch का यूज़ करते हैं। कुछ नहीं है, नॉर्मली पंच है, इनके ऊपर हमारे नंबर्स और लेटर एम्बोज्ड होते हैं तो वो अपने इंप्रेशन छोड़ते चले जाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं हमारा automatic punch. ये है हमारा automatic punch. देखिए आजकल automatic punch का यूज़ ज़्यादातर बढ़ रहा है क्योंकि हमारे नॉर्मल पंच में हमें हैमर की ज़रूरत होती है, बट automatic punch में हमारा स्प्रिंग एक्शन काम करता है। स्प्रिंग सडनली इंपैक्ट मारता है और नीचे ये हमारा क्रिएट कर देता है होल को या फिर लेआउट के सेंटर को। लास्ट हम बात कर लेते हैं pin punch. Pin punch, देखिए pin punch क्या है, अगर हमारी कोई पिन है ऑलरेडी कहीं पे अटकी हुई है, मान लीजिए मेरी पिन है इसमें थी, अब मुझे इस पिन को निकालना है तो हमारा, मैं यहाँ पे pin punch का यूज़ करूँगा। ये बहुत शार्प एज के मतलब बहुत पतले होते हैं, तो जब आप इसके ऊपर से यहाँ पे इम्पैक्ट मारेंगे इसके ऊपर तो ये पंच, पिन निकल जाएगी और ये इस, इस पंच को आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.